देखो दोस्तों, कोलकाता नाइट राइडर्स और सनराइजर हैदराबाद आईपीएल की दो ऐसी टीमें हैं जिनकी प्लेइंग इलेवन बहुत ज्यादा चेंज होती है। और अगर आप सनराइजर हैदराबाद की बात करो ना, तो इनकी टीम के अंदर आठ ओवरसीज प्लेयर है और आठों के आठों स्टार प्लेयर है। ऐसे में इनकी टीम किन चार ओवरसीज यानी चार विदेशी प्लेयरों को अपनी प्लेइंग इलेवन में मौका देगी, वो जानना है इस वीडियो के अंदर। साथ ही देखो दोस्तों, कोलकाता नाइट राइडर्स की तरफ से आपके लिए कौन सा प्लेयर ट्रंप रह सकता है जो ग्रैंड लीग में आपको अच्छी रैंक दिलवा सकता है, वो भी हम सब कुछ जानेंगे इस वीडियो के अंदर। तो इस वीडियो को पूरा याद से देखिएगा। और सबसे पहली बात, आपको इतनी कमाल की इंफॉर्मेशन मिलती है यार, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे Kolkata Knight Riders versus Sunriser Hyderabad के बीच होने वाले आईपीएल 2024 के मैच नंबर तीन के बारे में। देखो भाइयों, ये वाला मैच खेला जाएगा ईडन गार्डन्स कोलकाता के ग्राउंड के ऊपर तेईस मार्च को शाम को सात बज के तीस मिनट पे। सबसे पहली बात, आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, या तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक कर लो या पहला comment चेक कर लो, वहां पे आपको हमारे टेलीग्राम का कुछ ऐसा लिंक मिलेगा, उस लिंक पे क्लिक करना है, टेलीग्राम चैनल याद से ज्वाइन कर लेना है। टॉस होने के बाद जो भी सारी अपडेट आएगी वो आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दी जाएगी। और आपको बता दूं, आईपीएल के अंदर इस साल है इंपैक्ट प्लेयर का रोल, और इंपैक्ट प्लेयर का रोल बहुत ज्यादा होता है आपके लिए ग्रैंड लीग की टीम बनाते वक्त, और प्लेइंग इलेवन आने के बाद हमें पता चलता है कि कौन इंपैक्ट प्लेयर हो सकता है, इसलिए टेलीग्राम चैनल याद से ज्वाइन कर लीजिएगा। तो भाइयों वीडियो की स्टार्टिंग कर लेते हैं और सबसे पहले हम देख लेते हैं ईडन गार्डन्स कोलकाता के ग्राउंड की पिच रिपोर्ट आपको क्या देखने को मिल सकती है। देखो दोस्तों, इस ग्राउंड के ऊपर छियासी मैच खेले गए हैं, जिसमें से तीस मैच पहले बैटिंग और पचास मैच सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने जीते हैं। और इन छियासी मैचों के अंदर फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर एक सौ चौंसठ रन देखने को मिला। अगर हम छियासी मैचों में स्कोर पैटर्न की बात करें तो एक सौ पचास से नीचे स्कोर सत्ताईस बार बनाए, एक सौ पचास से एक सौ उनसठ के बीच में स्कोर अठारह बार बनाए, एक सौ सत्तर से एक सौ नवासी के बीच में स्कोर सत्ताईस बार बनाए और एक सौ नब्बे प्लस स्कोर चौदह बार बनाए। अब देखो दोस्तों, हम देख लेते हैं इस ग्राउंड के ऊपर खेले गए लास्ट के तीन टी ट्वेंटी मैच के बारे में। लास्ट ईयर आईपीएल के अंदर मैच खेले गए थे, जिसमें एक मैच था लखनऊ और कोलकाता का। लखनऊ ने पहले बैटिंग करते हुए एक सौ छिहत्तर रन बनाए आठ विकेट पे, कोलकाता एक सौ पचहत्तर रन बना पाई और एक रन से लखनऊ मैच जीत गई। फर्स्ट इनिंग में पांच विकेट फास्ट बॉलर, तीन विकेट स्पिनर, सेकंड इनिंग में दो विकेट फास्ट बॉलर और चार विकेट स्पिनर को मिले। एक और मैच खेला गया था कोलकाता और राजस्थान का। कोलकाता ने पहले बैटिंग करते हुए एक सौ उनचास रन बनाए आठ विकेट पे, राजस्थान एक सौ इक्यावन रन बना के नौ विकेट से मैच जीत गई। फर्स्ट इनिंग में चार विकेट फास्ट बॉलर, चार विकेट स्पिनर, सेकंड इनिंग में फास्ट और स्पिनर को विकेट नहीं मिली थी। एक और मैच खेला गया था पंजाब और कोलकाता का। पंजाब ने पहले बैटिंग करते हुए एक सौ उन्यासी रन बनाए सात विकेट पे, कोलकाता एक सौ बयासी रन बना के पांच विकेट से मैच जीत गई। अगर हम बात करें फर्स्ट इनिंग में तो दो विकेट फास्ट बॉलर और पांच विकेट स्पिनर को मिले, सेकंड इनिंग में एक विकेट फास्ट बॉलर और तीन विकेट स्पिनर को मिले। ये तीन मैच इस ग्राउंड पे खेले गए हैं। इन तीनों मैचों के अंदर आप स्कोर देखो तो एक सौ छिहत्तर रन, एक सौ रन, 179 रन, यानी 160 से 170 के बीच में स्कोर देखने को मिल सकता है। दूसरी चीज, तीन मैचों में 36 विकेट गिरे हैं, जिसमें से 14 विकेट फास्ट बॉलर और 19 विकेट स्पिनर को मिले, यानी यहाँ पे स्पिनर का रोल भी देखने को मिल सकता है इस ग्राउंड के ऊपर हमें इस मैच के अंदर। ये चीजें ध्यान रखिएगा, यानी बैट्समैन को मदद है पिच से, ये अलग बात है, लेकिन स्पिनर का भी रोल देखने को मिल सकता है। बाकी टॉस जीतने वाली टीम क्या करेगी, मेरे हिसाब से चेंज करना चाहिए इस ग्राउंड के ऊपर, क्योंकि ड्यू का फैक्टर भी देखने को मिल सकता है। बाकी देखो दोस्तों, टॉस होने के बाद पिच के रिगार्डिंग अगर कोई और इंफॉर्मेशन आएगी वो मैं आपको बाद में टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा। अब देखो दोस्तों, हम बात कर लेते हैं कोलकाता की आपको क्या प्लेइंग इलेवन देखने को मिल सकती है। देखो भाइयों, प्रिडिक्टेड प्लेइंग इलेवन है, हो सकता है प्लेइंग इलेवन में किसी एक दो प्लेयर का चेंज हो जाए, तो वो तो मैं आपको टॉस होने के बाद टेलीग्राम पे अपडेट कर पाऊंगा। मेरे हिसाब से कोलकाता की तरफ से रहमानुल्लाह गुरबाज और वेंकटेश अय्यर ओपनर, तीन नंबर पे श्रेयस अय्यर, ये तीन प्लेयर हो गए टॉप ऑर्डर के। मिडिल ऑर्डर की बात करें तो नीतीश राणा, रिंकू सिंह, आंद्रे रसल, सुनील नारायण और रमनदीप सिंह तक बैटिंग कर लेते हैं। और बॉलिंग की बात करें तो मिचेल स्टार्क एक बॉलर, वरुण चक्रवर्ती दूसरा, वैभव अरोड़ा तीसरा, सुयश शर्मा चौथा बॉलर, उसके अलावा आंद्रे रसल पांचवा बॉलर, उसके अलावा सुनील नारायण छठा बॉलर और रमनदीप सिंह आपको सातवां बॉलिंग ऑप्शन देखने को मिलेगा इनकी तरफ से। अब इनका इंपैक्ट प्लेयर मैं आपको बता देता हूं जल्दी जल्दी में। देखो यार, अगर इनकी टीम पहले बैटिंग करे, यानी सेकंड इनिंग में अगर इनकी टीम बॉलिंग करे, फिर तो सुयश शर्मा हाई चांस है इनकी तरफ से इंपैक्ट वाले रोल में दिखेगा और कमाल का प्लेयर है, डायरेक्ट ग्रैंड लीग में ट्राई कर लेना अगर ऐसा सीन हो तो। और अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करे उस केस के अंदर वेंकटेश अय्यर इनकी तरफ से इंपैक्ट वाले रोल में देखने को मिल सकता है, यानी सेकंड इनिंग में बैटिंग करने आ सकता है। बाकी इंपैक्ट प्लेयर कौन होगा वो टॉस के बाद में पता चल जाएगा। अब एक चीज और, यहाँ पे रहमानुल्लाह गुरबाज की जगह फिलिप सोल्ट भी खेल सकता है, एक चीज ये भी ध्यान रखना। बाकी हाई चांस रहमानुल्लाह गुरबाज की भी है। उसके बाद अगर हम हैदराबाद की बात करें, देखो यार सनराइजर हैदराबाद की टीम में हमें प्लेइंग इलेवन का अंदाजा लगा पाना बहुत ही ज्यादा मुश्किल है, क्योंकि इनकी टीम के अंदर आठ ओवरसीज प्लेयर है, यानी आठ विदेशी खिलाड़ी है और आठों के आठों स्टार प्लेयर है। अब किसको छोड़े किसको रखे वो देखने वाली बात होगी। अभी के लिए मेरे हिसाब से अभिषेक शर्मा और ट्रेविस हेड ओपनर, तीन नंबर पे राहुल त्रिपाठी, ये तीन प्लेयर हो गए टॉप ऑर्डर के बैट्समैन। उसके बाद मिडिल ऑर्डर की बात करें तो Aiden Markram, Nitish Kumar Reddy, Heinrich Klaasen, Pat Cummins और वॉशिंगटन सुंदर तक बैटिंग कर लेते हैं। और बॉलिंग की बात करें तो उमरान मलिक एक बॉलर, टी नटराजन दूसरा, भुवनेश्वर कुमार तीसरा बॉलर, मयंक मार्कंडे चौथा बॉलर, उसके बाद वॉशिंगटन सुंदर पांचवा, पैट कमिंग्स छठा बॉलर, एडन मार्करम सातवां बॉलिंग ऑप्शन देखने को मिल सकता है। हालांकि इनकी टीम एक चेंज कर सकती है, अगर इस प्लेइंग इलेवन में चेंज करेगी तो इनकी टीम ट्रेविस हेड की जगह मयंक अग्रवाल को खिला लेगी और फिर यहाँ पे मार्को येंसन को ला सकती है। मार्को येंसन का एस सी टी ट्वेंटी बहुत कमाल का गया था, तो मैं ट्रेविस हेड और मार्को येंसन में से कंफ्यूज हूं। बाकी यहाँ पे आप देख लो, मार्करम भी खेलेगा, हेनरिच क्लासन भी खेलेगा और पैट कमिंस भी खेलेगा। अब इनका इंपैक्ट प्लेयर देख लेते हैं। देखो यार, अगर इनकी टीम करेगी पहले बैटिंग तो मयंक मार्कंडे हाई चांस है इनकी तरफ से इंपैक्ट प्लेयर होंगे, और अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करेगी उस केस के अंदर राहुल त्रिपाठी भी इंपैक्ट हो सकते हैं, अभिषेक शर्मा भी इंपैक्ट की लिस्ट में आ सकते हैं या मयंक अग्रवाल भी इंपैक्ट प्लेयर हो सकते हैं, वो हमें टॉस के वक्त ही पता चलेगा।
बाकी हाई चांस इनकी तरफ से आपको यही प्लेइंग इलेवन देखने को मिलेगी। अगर कोई चेंज होता है डेफिनेटली इनकी प्लेइंग इलेवन में चेंज होगा, क्योंकि इनकी प्लेइंग इलेवन का अंदाजा लगा पाना डिफिकल्ट है। तो टेलीग्राम पे टॉस होने के बाद आपको अपडेट मिल जाएगी। अब देखो दोस्तों मैं आपको एक दो चीजें और समझा देता हूं। जो कोलकाता की टीम है ना उसमें देखो वेंकटेश अय्यर एक लेफ्टी बैट्समैन है, नीतीश राणा दूसरा लेफ्टी, रिंकू सिंह तीसरा लेफ्टी, यानी तीन चार लेफ्टी बैट्समैन है। मिचेल स्टार्क भी लेफ्टी बैटिंग करते हैं, यानी चार लेफ्टी बैट्समैन है। तो ऐसे में यहाँ पे ऑफ ब्रेक स्पिनर, या तो अभी अगर Abhishek Sharma off break spin करता है तो रोल रहेगा, बाकी Aiden Markram high chance off break spin करेगा, इसका रोल रह सकता है, और वॉशिंगटन सुंदर का भी काफी अच्छा रोल रह सकता है, ऑफ ब्रेक स्पिन कर सकता है। तो यहाँ पे ये चीज ध्यान रखना, मार्करम एक डायरेक्ट कैप्टनसी का ऑप्शन भी निकल के आ सकता है अगर यहाँ पे स्पिन को थोड़ी बहुत मदद होती है। बाकी मयंक मार्कंडे ने लास्ट ईयर काफी इंप्रेस किया था, ये प्लेयर इंपॉर्टेंट रह सकता है। उमरान मलिक को इस साल शायद पूरे मैच खेलने का मौका मिले, ये भी देखने वाली बात रहेगी। बाकी देखो यार ट्रेविस हेड और मार्को यानसन के बीच में मैं कंफ्यूज हूं, अब इनमें से जो भी खेलेगा वो हम टेलीग्राम पे डिस्कस कर पाएंगे मेरे भाई टॉस के वक्त। तो भाइयों वीडियो में आगे बढ़े और हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड देखें उससे पहले मैं आपको बता दूं, माई इलेवन सर्कल ऐप को डाउनलोड नहीं किया ना तो डाउनलोड कर लो। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले comment में लिंक है, लिंक पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हो। माई इलेवन सर्कल ऐप पे आपको मेगा लीग के अंदर एक करोड़ से फर्स्ट रैंक प्राइस स्टार्ट होता है, यानी अगर मिनिमम प्राइस एक करोड़ होगा ही होगा, दो करोड़ भी हो सकता है, तीन करोड़ भी हो सकता है। कॉम्पिटिशन कम है, जीतने के चांस भी ज्यादा है। उसके अलावा अगर आप अभी डिस्क्रिप्शन के लिंक से डाउनलोड करते हो तो आप पहली दो टीमें है ना वो मात्र एक रुपए में ज्वाइन कर सकते हो एक करोड़ वाले कॉन्टेस्ट की। दो करोड़ थार भी मिल सकता है, एक करोड़ मिल सकता है, तीन करोड़ भी फर्स्ट प्राइज मिल सकता है। उसके अलावा देखो दोस्तों आपको बता दूं कि स्टार्टिंग के बाईस से लेकर छब्बीस मार्च तक स्टार्टिंग के मैचों में दस एसयूवी विनर होंगे हर एक मैच के अंदर, यानी दस बंदे एसयूवी थार जीत सकते हैं हर एक मैच के अंदर। उसके अलावा पंद्रह सौ रुपए का बोनस है। और अगर आप हमारे लिंक से डाउनलोड करते हो और फर्स्ट टाइम डिपॉजिट करते हो और D E T twenty coupon code use करते हो ना डिपॉजिट करते टाइम, तो आपको बीस परसेंट एक्स्ट्रा कैश मिलेगा। कमाल की ऐप है, बहुत कम कंपटीशन है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले comment में लिंक है, लिंक पे क्लिक करो, my eleven circle app download करो और खेलना स्टार्ट करो। अब देखो दोस्तों सबसे पहले हम कोलकाता के प्लेयरों का रिकॉर्ड देख लेते हैं। ये प्लेइंग इलेवन मान के चलाऊं मैं कोलकाता की, अगर इस प्लेइंग इलेवन में कोई चेंज होता है तो वो तो मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर पाऊंगा। कोलकाता की तरफ से सबसे पहला नाम है रहमानुल्लाह गुरबाज, राइटी बैट्समैन है, विकेट कीपिंग करेंगे। हैदराबाद के खिलाफ दो मैचों में जीरो रन है। अगर हम रेवेन्यू की बात करें तो इस ग्राउंड के ऊपर छह मैचों में एक सौ इक्यासी रन है, तीस पॉइंट दो की एवरेज से। रिसेंट फॉर्म देख लो, छह रन, तीन रन, जीरो रन, इक्यावन रन, एक सौ इक्कीस रन, यानी एक फिफ्टी है, एक शतक है लास्ट के पांच मैचों में, बाकी थोड़ा फ्लॉप ही रहा है। लेकिन देखो विकेट कीपिंग से भी पॉइंट देगा, प्लस बैटिंग से भी पॉइंट देगा, टीम में रखा जा सकता है। एक चीज है, थोड़ा सा इसको left arm fast medium pacer से खतरा रह सकता है, वो मैं मोस्ट प्रोबेबली टी नटराजन रह सकता है, भुवी से भी थोड़ा खतरा रह सकता है। बाकी इस प्लेयर को मैक्सिमम टीमों में ट्राई करने की कोशिश कर सकती है। अगर इसकी जगह फिलिप सॉल्ट खेले फिर आप उसको ले लेना, सिंपल सी बात है। रहमानुल्लाह गुरबाज फिलिप सॉल्ट में से कोई एक खेलेगा, जो भी खेलो आप उसको ट्राई करने की कोशिश कर सकते हो। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से वेंकटेश अय्यर, लेफ्टी बैट्समैन है, हैदराबाद के खिलाफ पांच मैचों में अड़तीस रन, सात पॉइंट छह का एवरेज। इस ग्राउंड के ऊपर सात मैचों में छत्तीस रन, उन्नीस पॉइंट चार का एवरेज। रिसेंट में कोई टी ट्वेंटी मैच नहीं खेला है, रिसेंट में डोमेस्टिक मैच खेल के आया जिसके अंदर एवरेज परफॉर्मेंस था, लेकिन डोमेस्टिक के अंदर इस प्लेयर ने विकेट भी निकाली, यानी बॉलिंग से कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। लेकिन अभी तक मैं इस प्लेयर के ऊपर इतना फोकस करके नहीं चल रहा। अगर आप ग्रैंड लीग के अंदर रिस्क लो तो ट्राई कर सकते हो।
उसके बाद हमारे पास है श्रेयस अय्यर, राइटी बैट्समैन है, तीन नंबर बैटिंग करने आता है। हैदराबाद के खिलाफ पंद्रह मैचों में चार सौ इक्कीस रन है, पैंतीस पॉइंट एक की एवरेज, काफी अच्छी एवरेज कैरी करता है। इस ग्राउंड के ऊपर आठ मैचों में दो सौ चौवालीस रन है, तीस पॉइंट पांच की एवरेज। टी ट्वेंटी की बात करें तो तिरपन और आठ रन बनाए हैं। रिसेंट में डोमेस्टिक में भी अच्छा रिकॉर्ड है और कप्तान है कोलकाता की टीम में। और इस प्लेयर को यहाँ पे बहुत ज्यादा कुछ प्रूव भी करना है, क्योंकि अगर इसको टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए सिलेक्ट होना है तो यहाँ पे अच्छा परफॉर्म करना पड़ेगा। इसलिए ये प्लेयर पूरी मेरे हिसाब से कॉन्सेंट्रेशन से खेलने वाला है, इसलिए मैं मेरी टीम में इस प्लेयर को लेकर चल रहा हूँ। उसके बाद हमारे पास है नीतीश राणा, लेफ्टी बैट्समैन है। हैदराबाद के खिलाफ पंद्रह मैचों में पांच सौ सैंतीस रन है, पैंतीस पॉइंट आठ की एवरेज से। अगर हम वेन्यू की बात करें तो बाईस मैचों में, यानी इस ग्राउंड के ऊपर ईडन गार्डन्स कोलकाता के ग्राउंड के ऊपर बाईस मैचों में छह सौ अड़तालीस रन है, तीस पॉइंट नौ की एवरेज से। रिसेंट में कोई टी ट्वेंटी मैच नहीं खेला पिछले एक साल से, डोमेस्टिक मैच खेला जिसके अंदर मात्र एक मैच में शतक बनाया है। इसकी प्लेयर की फॉर्म थोड़ी सी खराब चल रही। उसके बाद हमारे पास है रिंकू सिंह, लेफ्टी बैट्समैन, पांच नंबर बैटिंग करने आता है। हैदराबाद के खिलाफ चार मैचों में एक सौ उनतालीस रन, छियालीस पॉइंट तीन की एवरेज। इस ग्राउंड के ऊपर ग्यारह मैचों में तीन सौ दस रन, इक्यावन पॉइंट सात की average. Recent form sixty nine run, नौ रन, सोलह रन, बानवे रन, अड़तीस रन। देखो रिंकू सिंह आउटस्टैंडिंग फॉर्म में है, टीम में रखना है। अगर ग्रैंड लीग के अंदर रिस्क लो तो वाइस कप्तान बना देना, लेकिन अगर इसको वाइस कप्तान बनाओ तो कोलकाता के टॉप ऑर्डर के एक दो प्लेयर को ड्रॉप करके चलना। मान लेते हैं यहाँ पे कोलकाता के टॉप ऑर्डर के प्लेयर है, एक तो हो गया अपने गुरबाज, उसके बाद हो गया वेंकटेश अय्यर, उसके बाद हो गया श्रेयस अय्यर, उसके बाद हो गया नीतीश राणा। ये जो चार है इनमें से दो को ड्रॉप करके चलो, फिर रिंकू सिंह को वाइस कप्तान भी बना सकते हो। चार में से तीन को भी अगर ड्रॉप करने का रिस्क लो फिर भी बना सकते हो। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से Andre Russell, right handed batsman, right arm medium pacer. Hyderabad के खिलाफ पंद्रह मैचों में दो सौ इकतालीस रन, इक्कीस पॉइंट नौ की एवरेज और सात विकेट है। इस ग्राउंड के ऊपर चौंतीस मैचों में आठ सौ चार रन, तैंतीस पॉइंट पांच की एवरेज और इकतीस विकेट है। रिसेंट फॉर्म सत्ताईस रन जीरो विकेट, दो रन दो विकेट, चौदह रन एक विकेट, तिरालीस रन एक तीन विकेट, तेईस रन जीरो विकेट। देखो एक बात बताता हूँ, लास्ट ईयर आईपीएल के अंदर आंद्रे रसल ने बॉलिंग नहीं की थी, लेकिन इस साल आईएलटी टी ट्वेंटी लीग जो दुबई में हुआ ना, अभी खत्म हुआ, उसके अंदर आंद्रे रसल ने बॉलिंग भी की थी और बैटिंग से भी कमाल किया था। और आंद्रे रसल अब वेस्ट इंडीज की टी ट्वेंटी की टीम में भी आ गया है, तो ऐसे में इस मैच यहाँ पे भी ये प्लेयर बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगा। इंपॉर्टेंट प्लेयर है और मैं मेरी टीम में इसको कप्तान भी बनाने वाला हूँ सेफ टीम, स्मॉल लीग की टीम के अंदर। उसके बाद हमारे पास है Ramandeep Singh, righty batsman, right arm medium pacer. देखो यार हैदराबाद के खिलाफ एक मैच में चौदह रन और तीन विकेट है रमनदीप सिंह के, तीन विकेट है रमनदीप सिंह के हैदराबाद के खिलाफ, ये चीज ध्यान रखना। एक मैच में चौदह रन और तीन विकेट है। इस ग्राउंड पे कोई मैच नहीं खेला है, टी ट्वेंटी रिसेंट में कोई मैच नहीं खेला है, रिसेंट में लिस्ट ए के मैच खेल के जिसके अंदर एक मैच में अस्सी रन है। डिफरेंशियल प्लेयर है, रिस्की ऑप्शन रह सकता है, चाहो तो ग्रैंड लीग के अंदर मौका दे सकते हो। उसके बाद हमारे पास है Sunil Narine, right arm off break spinner है। हैदराबाद के खिलाफ तेईस मैचों में पंद्रह विकेट है, इस ग्राउंड के ऊपर बावन मैचों में बासठ विकेट है। रिसेंट फॉर्म भी डिसेंट है, ये काफी इकोनॉमिकल प्लेयर रहता है, इसको टीम में ट्राई किया जा सकता है। पिच कंडीशन देख के ट्राई करेंगे, अगर स्पिन ओरिएंटेड ट्रैक हुआ फिर इसको याद से ले लेना।
उसके बाद हमारे पास है Mitchell Starc, left arm fast medium pacer. देखो मिचेल स्टार्क को मैं टीम के अंदर लेने वाला हूं क्योंकि डेथ में बॉलिंग करने आ सकता है। उसके बाद हमारे पास है Varun Chakravarthy, leg break spinner है। देखो हैदराबाद के खिलाफ आठ मैचों में सात विकेट है, लेकिन इस ग्राउंड के ऊपर आठ मैचों में ग्यारह विकेट है। रिसेंट में कोई टी ट्वेंटी मैच नहीं खेला, लेकिन लिस्ट ए का परफॉर्मेंस देखो, दो विकेट, तीन विकेट, पांच विकेट, तीन विकेट, दो विकेट, काफी अच्छा परफॉर्मेंस है लिस्ट ए का। इस प्लेयर को चाहो तो टीम में रख सकते हो। कभी कभार ऐसा होता है प्लेयर पावर प्ले में बॉलिंग करने आ जाता है। उसके बाद हमारे पास है Vaibhav Arora, right arm fast medium pacer है। हैदराबाद के खिलाफ दो मैचों में दो विकेट है। वेन्यू पे इस ग्राउंड के ऊपर चार मैचों में पांच विकेट है। रिसेंट की अगर हम बात करें फर्स्ट क्लास मैच में तो दो विकेट, पांच विकेट, चार विकेट, पांच विकेट, तीन विकेट, पांच विकेट, अच्छा परफॉर्मेंस है फर्स्ट क्लास के अंदर, पावर प्ले में बॉलिंग करने आएगा। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से Suyash Sharma, leg break spinner है। देखो सुयश शर्मा का आपको बता दूं लास्ट ईयर आईपीएल काफी आउटस्टैंडिंग गया था, रिसेंट फॉर्म भी काफी आउटस्टैंडिंग है। और अगर यहाँ पे कोलकाता की टीम पहले बैटिंग करे उस केस में सुयश शर्मा सेकंड इनिंग में एज ए इंपैक्ट प्लेयर के तौर पे आपको देखने को मिलेंगे। फिर ये प्लेयर आपके लिए और भी क्रूशियल रह जाएगा ग्रैंड लीग के लिए, जो रिस्क लेते हैं उनको पता होगा इस बात का। उसके बाद देखो दोस्तों ये तो हमने सारे प्लेयर देख लिए, कुछ प्लेयर और है जैसे सैफरन रेदरफोर्ड है, अगर खेलने का मौका मिले तो इंपॉर्टेंट, लेकिन प्लेइंग इलेवन में जगह नहीं बन पा रही है। हर्षित राणा है, दुष्मंता चमीरा अगर खेलता तो इंपॉर्टेंट है, मैं टीम के अंदर रख लूंगा, बाकी chance कम है। मुजीबुर रहमान अगर खेलता तो मैं टीम में रख लूंगा, लेकिन chance कम है क्योंकि चार ही ओवरसीज प्लेयर खेल सकते हैं, तो इन प्लेयरों की जगह नहीं बन पा रही है। लेकिन अगर इनमें से कोई भी प्लेयर खेलेगा तो मैं आंख बंद करके टीम में ले लूँ। अब देखो दोस्तों मैं आपको बता दूं, मैं ये सनराइजर हैदराबाद की प्लेइंग इलेवन मान के चला हूं, बस मैं ट्रेविस हेड और मार्को येंसन में से कंफ्यूज हूं। अभी के लिए मैंने मार्को येंसन को माना है प्लेइंग इलेवन के अंदर, बाकी अगर ट्रेविस हेड खेले तो भी ये भी अच्छा ऑप्शन है। अगर हम हैदराबाद की तरफ से बात करें, सबसे पहला नाम है ट्रेविस हेड, अगर खेलेगा तो टीम के अंदर ट्राई किया जा सकता है। इस ग्राउंड के ऊपर दो वनडे मैचों में एक सौ एक रन है, पचास पॉइंट पांच के एवरेज से अभी वर्ल्ड कप के अंदर ही खेला था। रिसेंट फॉर्म तैंतीस रन, पैंतालीस रन, चौबीस रन, चार रन, उन्नीस रन, ये टी ट्वेंटी की है। ऑफ ब्रेक स्पिन बॉलिंग भी कर लेता है, थोड़ा सा वरुण चक्रवर्ती से इसको खतरा रह सकता है, लेग ब्रेक स्पिन के सामने फंस जाता है। बाकी आप चाहो अगर खेले तो मैक्सिमम टीमों में ट्राई कर लेना, बाकी गारंटी नहीं खेलेगा नहीं खेलेगा। उसके बाद अभिषेक शर्मा लेफ्टी बैट्समैन है, कोलकाता के खिलाफ छह मैचों में पिचानवे रन उन्नीस का एवरेज, इस ग्राउंड के ऊपर चार मैचों में बानवे रन तीस पॉइंट सात का एवरेज और तीन विकेट है। रिसेंट की अगर हम बात करें डोमेस्टिक मैच खेल के उसके अंदर भी अच्छा परफॉर्मेंस है। और अभी अभी जो हैदराबाद की टीम है ना, उन्होंने एक प्रैक्टिस मैच खेला था, इंटर टीम प्रैक्टिस मैच, उसमें इस प्लेयर ने काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिया था। बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट भी कर सकता है, इसको मैं टीम के अंदर रखने वाला। उसके बाद हमारे पास है राहुल त्रिपाठी, राइटी बैट्समैन है, तीन नंबर बैटिंग करने आता है। कोलकाता के खिलाफ दस मैचों में तीन सौ आठ रन तीस पॉइंट आठ का एवरेज है। इस ग्राउंड के ऊपर चार मैचों में एक सौ उनचास रन सैंतीस पॉइंट दो का एवरेज है। डिसेंट फॉर्म है। रिसेंटली डोमेस्टिक के अंदर इतना अच्छा रिकॉर्ड है नहीं, थोड़ा सा जो रिसेंट डोमेस्टिक का फॉर्म है ना वो थोड़ा खराब है। बाकी कोलकाता के खिलाफ तीस की एवरेज है और इस ग्राउंड के ऊपर सैंतीस पॉइंट दो की एवरेज है। उसके बाद हमारे पास है एडन मार्करम, बताने की जरूरत नहीं है, राइटी बैट्समैन ऑफ ब्रेक बॉलर है, इसको टीम के अंदर रखना है, चाहो तो कप्तान वाइस कप्तान भी बना सकते हो, आपकी चॉइस रहेगी, फुल चॉइस रहेगी, टीम के अंदर रखना है। कोलकाता के खिलाफ पांच मैचों में दो सौ नौ रन, बावन पॉइंट दो की एवरेज, एक विकेट। रिसेंट फॉर्म पच्चीस रन एक विकेट, तेरह रन एक विकेट, चालीस रन, बयालीस रन, तीस रन, अच्छा ऑप्शन है। उसके बाद हमारे पास है नीतीश कुमार रेड्डी।
देखो Nitish Kumar Reddy righty batsman, right arm medium pacer, Kolkata के खिलाफ कोई मैच नहीं खेला, इस ग्राउंड पे कोई मैच नहीं खेला, रिसेंट में कोई टी ट्वेंटी मैच नहीं खेला, लेकिन रिसेंट डोमेस्टिक के अंदर देखें तो सात और बीस रन सात विकेट, ग्यारह और तिरपन रन दो विकेट, एक सौ उनसठ रन दो विकेट, चार रन चार विकेट, उनचास और तीन रन तीन विकेट। बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करेगा। और अभी आ, इनकी हैदराबाद की टीम ने इंटर मतलब प्रैक्टिस मैच खेला था, उसके अंदर इस प्लेयर ने आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस दिया था। शायद तीस बॉलों में सत्तर मारे थे या तीस बॉलों में अड़सठ रन बनाए थे, ऐसे कुछ रन बनाए थे उस मैच के अंदर। ये प्लेयर होगा अपना ग्रैंड लीग का ट्रंप प्लेयर, बिल्कुल कोई ध्यान नहीं देगा इस प्लेयर के ऊपर। उसके बाद हमारे पास है Heinrich Klaasen, righty batsman wicket keeper है। कोलकाता के खिलाफ तीन मैच में सत्तर रन, सत्तर का एवरेज है और इस ग्राउंड के ऊपर दो मैच में सत्रह का एवरेज है। देखो विकेट कीपिंग से भी पॉइंट देगा और बैटिंग से भी पॉइंट देगा, लेकिन बैटिंग थोड़ा नीचे करने आता है, वो चीज़ ध्यान रखना। अगर आप हैदराबाद को जितवा रहे हो तो उस केस के अंदर हो सकता है आपको इसको ड्रॉप करने का रिस्क भी लेना पड़ जाए, लेकिन पहले बैटिंग करे हैदराबाद की टीम फिर मस्ट पिक प्लेयर है। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से Marco Jansen, right handed batsman, left arm fast medium pacer है। इसको मैं लूंगा क्योंकि recent S T twenty form देखो, एक विकेट, दो विकेट, पांच विकेट, चार विकेट, चार विकेट, काफी अच्छी फॉर्म है, बैटिंग से कंट्रीब्यूट कर सकता है, सेफ कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का भी ऑप्शन है। उसके बाद हमारे पास है Pat Cummins, righty batsman, right arm medium pacer है। देखो पैट कमिंस बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगा तो इसको टीम में रखना पड़ेगा। उसके बाद हमारे पास है वॉशिंगटन सुंदर, ऑफ ब्रेक बॉलर है। देखो वॉशिंगटन सुंदर का रिसेंट फॉर्म थोड़ा खराब है, लास्ट के अगर बात करो पांच छह मैचों में तो एक मैच में तीन विकेट है, बाकी फ्लॉप हुआ है। अब इस मैच में भी कितनी और की बॉलिंग मिलती है वो देखने वाली बात होगी। उसके बाद हमारे पास है Bhuvneshwar Kumar, right arm fast medium pacer. Bhuvneshwar Kumar को मैं टीम में लूंगा। कोलकाता के खिलाफ सत्ताईस मैचों में बत्तीस विकेट है, इस ग्राउंड के ऊपर नौ मैचों में तेरह विकेट है, अच्छे रिकॉर्ड कैरी करता है। रिसेंटली डोमेस्टिक के अंदर ही फोड़ किया है, एक मैच में तो आठ विकेट भी निकाले हुए, तो इस प्लेयर को टीम में रखना पड़ेगा। पावर प्ले में बॉलिंग करेगा, डेथ में बॉलिंग करेगा। उसके बाद हमारे पास है T Natarajan, left arm fast medium pacer, record इतना अच्छा है नहीं, देखते हैं पहले मैच में कैसा परफॉर्म करता है। उसके बाद हमारे पास उमरान मलिक है, उमरान मलिक का भी रिसेंट रिकॉर्ड इतना अच्छा है नहीं और इस ग्राउंड के ऊपर देखते हैं कैसा परफॉर्मेंस देता है। उसके बाद हमारे पास है Mayank Markande, leg break spinner, ये होगा इनका इंपैक्ट प्लेयर। अगर हैदराबाद की टीम पहले बैटिंग करे तो मयंक मार्कंडे सेकंड इनिंग में बॉलिंग करने आएगा, फिर ये प्लेयर ग्रैंड लीग का ट्रंप रहेगा आपके लिए, एक चीज ध्यान रखना। फिर इसको याद से ट्राई कर लेना। डोमेस्टिक के अंदर रिसेंट एवरेज परफॉर्मेंस है, कोलकाता के खिलाफ चार मैचों में पांच विकेट है, इस ग्राउंड के ऊपर पांच मैचों में पांच विकेट है। ये आपको हैदराबाद के सारे प्लेयरों का रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है। कुछ प्लेयर और है, जैसे यहाँ पे ग्लेन फिलिप्स अगर खेले तो टीम में रखा जा सकता है, अब्दुल सामद अगर खेले तो ग्रैंड लीग में रिस्क लिया जा सकता है। उसके बाद अगर हम बात करें तो यहाँ पे मयंक अग्रवाल का मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, अगर ट्रेविस हेड नहीं खेलेगा तो मयंक अग्रवाल ओपनिंग करने आएगा। और रिसेंटली डोमेस्टिक जो सीजन है ना मयंक अग्रवाल का, वो काफी अच्छा गया है, रणजी वगैरह खेल के आया, काफी अच्छा परफॉर्मेंस था। उसके बाद हमारे पास शहबाज अहमद है, अगर वॉशिंगटन सुंदर की जगह शहबाज अहमद खेले तो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर होगा और ये प्लेयर भी अच्छा रह सकता है। उसके बाद वेनिंदु हसरंगा अगर खेले तो लेग ब्रेक स्पिनर है, फजल हक फारूकी है, ये प्लेयर इनमें से खेलने के चांस किसी के कम है, लेकिन अगर खेलेगा तो वो आपको बाद में, लेकिन वो मैं आपको बाद में टेलीग्राम पे बता दूंगा। अब देखो दोस्तों टीम की बात कर लेते हैं। मैंने एक सेफ सी टीम बनाई है। देखो यार इस मैच के अंदर मैं ज़्यादा रिस्की ग्रैंड लीग की टीम नहीं बनाऊंगा क्योंकि इस मैच के अंदर ना प्लेइंग इलेवन ही कंफर्म नहीं। अगर प्लेइंग इलेवन कंफर्म होती तो फॉर श्योर हम बनाते। यहाँ पे मैंने हेनरिच क्लासन और रहमानुल्लाह गुरबाज को विकेट कीपर में लिया है। बैटिंग में एडन मार्करम, रिंकू सिंह और श्रेयस अय्यर को लिया है। ऑलराउंडर में आंद्रे रसल, मार्को येंसन और पैट कमिंस को लिया और बॉलिंग में मिचेल स्टार्क, भुवनेश्वर कुमार और वरुण चक्रवर्ती को लिया है। इस टीम के अंदर मैंने कप्तान बनाया है आंद्रे रसल को। वाइस कप्तानी का ऑप्शन मेरे पास मार्करम भी है और मार्को येंसन भी। अगर मार्को येंसन ना के लिए तो ट्रेविस हेड ले लेना, वो आपकी चॉइस रहेगी। अगर गुरबाज ना के लिए तो फिलिप सोल्ट ले लेना। बाकी मेरे हिसाब से ये खेलने चाहिए। हाँ, इस टीम के अंदर आप ये चाहो तो ये भी कर सकते हो, कप्तान यहाँ पे आप मार्को येंसन को बना के वाइस कप्तान मार्करम बना सकते हो, वाइस कप्तान यहाँ पे आप आंद्रे रसल बना सकते हो। यानी मार्करम, आंद्रे रसल और मार्को येंसन, ये तीन सेफ कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के ऑप्शन आपको देखने को मिल रहे हैं। बाकी देखो दोस्तों, माई इलेवन सर्कल ऐप को डाउनलोड नहीं किया तो डाउनलोड कर लो। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, लिंक पे क्लिक करके डाउनलोड कर लो। यहाँ पे फर्स्ट प्राइज ही एक करोड़ से स्टार्ट होगा, दो करोड़ भी होगा, तीन करोड़ भी होगा, कंपटीशन कम है। अगर आप फर्स्ट टाइम डिपॉजिट करते हो और हमारा कूपन कोड D E T twenty use करते हो तो आपको ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश भी मिलेगा फर्स्ट डिपॉजिट पे। कमाल की ऐप है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले comment में लिंक है, लिंक पे क्लिक करो, माई इलेवन सर्कल ऐप डाउनलोड करो। तो ये मेरी तरफ से प्रेडिक्शन थी, उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी, लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। एक चीज याद रखना, इस खेल के अंदर वित्तीय जोखिम भी है और आदत भी लग सकती है, तो सोच समझ के खेलना। धन्यवाद।